आप सभी को मेरा नमस्कार। Sainik School e counselling वाली जो वेबसाइट है उसने अभी से थोड़ी देर पहले काम करना स्टार्ट किया था। वैसे रह रह कर बीच में फिर से अंडर मेंटेनेंस वाली कंडीशन कभी कभी आ जा रही है, लेकिन साइट ओपन हो रहा है अब। तो जैसे ही साइट ओपन होना स्टार्ट हुआ, लोगों ने उसमें लॉगिन करके देखना स्टार्ट किया कि शायद कहीं रिजल्ट आ गया है फर्स्ट राउंड का। लेकिन लॉगिन करने के बाद वो जब रिजल्ट वाले सेगमेंट पर क्लिक कर रहे हैं तो नीचे में वही लिखा हुआ आ रहा है कि नॉट अलॉटेड एनी स्कूल। अब जिन बच्चों के नंबर थोड़े कम हैं उनके पेरेंट्स को तो इतनी चिंता नहीं हुई कि हो सकता है नहीं मिला हो इस राउंड में, लेकिन जिन बच्चों के नंबर काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं उनमें भी वही लिखा हुआ आ रहा है, तो उन्हें टेंशन हो गई कि इतने अच्छे नंबर पर भी जो सीट है किसी स्कूल में नहीं मिला। तो इसमें टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। हम बतला देना चाहते हैं कि साइट ने काम करना स्टार्ट किया है, रिजल्ट अभी तक फर्स्ट राउंड का नहीं आया है। जब रिजल्ट आएगा तो होम पेज पर ही जो e counselling e counselling वाली वेबसाइट है उसके होम पेज पर ही पहले लिखा हुआ आएगा कि फर्स्ट राउंड का जो रिजल्ट है उसको डिक्लेयर कर दिया गया है। और ये जो लिख रहा है नॉट अलॉटेड एनी स्कूल, ये फ्रॉम द वेरी बिगनिंग शुरू से ही लिख रहा है। जिस समय आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा उस समय भी यदि आप क्लिक करते रिजल्ट पर तो यही लिखा हुआ आ रहा था। रिजल्ट आने के बाद यदि आपको सीट अलॉट होती है तो ऊपर में जो रिजल्ट वाले टैब पर जो आप क्लिक करेंगे ना, तो सबसे ऊपर में ही ग्रीन कलर में या इसी तरह कुछ है कॉन्ग्रेचुलेशंस करके लिखा हुआ आता है, और सबसे नीचे जहाँ भी लिख रहा है नॉट अलॉटेड एनी स्कूल, वहाँ किसी स्कूल का नाम रहेगा। यदि उस समय फर्स्ट राउंड का रिजल्ट होने के बाद यदि आपको कोई स्कूल अलॉट नहीं होता है तो नीचे तो वो लिखा रहेगा जो अभी लिखा हुआ है, लेकिन उसी रिजल्ट वाले पेज में ही सबसे ऊपर में रेड कलर में लिखा हुआ आएगा कि you have not been allotted any school in this round, मतलब इस राउंड में आपको कोई भी सीट नहीं मिली है। तो अभी घबराने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को। साइट ने काम करना स्टार्ट किया है, लेकिन फर्स्ट राउंड का रिजल्ट अब तक, अभी जब तक हम ये वीडियो बना रहे हैं इस समय तक रिजल्ट आउट नहीं हुआ। रिजल्ट आने के बाद यदि सीट अलॉट आपको होती है वो आपके रिजल्ट सेगमेंट में नीचे दिखेगा। यदि सीट अलॉट नहीं होती है तो सबसे ऊपर रिजल्ट पर क्लिक करेंगे ना तो उसी पेज पर सबसे ऊपर रेड लाइन में, रेड कलर में ही एक लाइन में लिखा हुआ आएगा कि आपको इस राउंड में कोई भी सीट नहीं मिली है। इंग्लिश में रहेगा you have not been allotted any school in this round. तो अभी के लिए यही न्यूज़ है। यदि और भी कुछ न्यूज़ आती है तो उसको भी लेकर जल्दी ही हम आप लोगों के सामने आएंगे।